विधानसभा में भर्तियों की जांच करेगी विशेषज्ञ समिति, विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूड़ी का फैसला, एक माह में मांगी रिपोर्ट। उत्तराखंड विधानसभा में 2012 से 2022 तक हुई बैकडोर भर्तियों की जांच विशेषज्ञ समिति करेगी। शनिवार को विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूड़ी भूषण ने पूर्व आईएएस डीके कोटिया की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय विशेषज्ञ समिति का ऐलान किया। समिति एक माह के भीतर रिपोर्ट देगी। विधानसभा भर्ती प्रकरण पर हुई प्रेस वार्ता में स्पीकर ऋतु खंडूड़ी भूषण ने बताया कि समिति पहले चरण में 2012 से 2022 तक हुई बैकडोर भर्तियों की जांच करेगी। जरूरत पड़ने पर 2000 से 2011 तक हुई भर्तियों को जांच के दायरे में लाया जाएगा। उन्होंने बताया कि जांच समिति में पूर्व आईएएस दिलीप कुमार कोटिया को अध्यक्ष, सुरेंद्र सिंह रावत व अवनेंद्र सिंह नयाल सदस्य होंगे। विशेषज्ञ समिति के अध्यक्ष व सदस्य कार्मिक सचिव रह चुके हैं। वर्ष 2011 में बनी थी सेवा नियमावली। विधानसभा में राज्य गठन के बाद 2011 तक उत्तर प्रदेश की सेवा नियमावली लागू थी। इसके बाद प्रदेश विधानसभा की सेवा नियमावली बनाकर भर्तियां की गई। 2015 व 2016 में सेवा नियमावली में संशोधन किया गया। विधानसभा सचिव को फोर्स लीव पर भेजा, कार्यकाल सील। विधानसभा सचिव मुकेश कुमार सिंघल को आगामी आदेश तक अवकाश पर भेजा गया है। इस दौरान जांच के सहयोग करने के लिए सचिव को विशेषज्ञ समिति के निर्देशों का पालन करना होगा। सचिव पर नियम विरुद्ध पदोन्नति के आरोप लग रहे हैं। साथ ही विधानसभा अध्यक्ष की देखरेख में कार्यकाल को सील कर दिया गया है। अब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। विशेषज्ञ जांच समिति गठित करने का निर्णय स्वागत योग्य है। अब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। मुझे विश्वास है कि जांच समिति प्रत्येक तथ्य को स्पष्ट करेगी, ये कहना है मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी का। चाहे जो बदलाव करने पड़े करूंगी। विधानसभा की गरिमा को बचाए रखना मेरा दायित्व और कर्तव्य है। अनियमितता स्वीकार्य नहीं है। मुझे जितने भी बदलाव करने पड़े मैं उसके लिए तैयार हूँ, ये कहना है विधानसभा अध्यक्ष ऋतु खंडूड़ी भूषण का। नियमित नियुक्ति वाले कर्मचारियों पर भी खतरा। विधानसभा में नवंबर 2000 से लेकर दो वर्ष 2011 तक भी विधानसभा अध्यक्षों के कार्यकाल में बैकडोर भर्तियां हुई थी। इन्हें यूपी की नियमावली से भर्ती होना बताया जा रहा है। वहीं इन कर्मचारियों को नियमितीकरण का लाभ पूर्व स्पीकर गोविंद सिंह कुंजवाल के कार्यकाल में बनी नियमावली के आधार पर, पर मिला है। चूँकि स्पीकर ऋतु खंडूड़ी ने विधानसभा के पूरे कालखंड में हुई बैकडोर भर्तियों की जांच कराने का ऐलान किया है, ऐसे में ये कर्मचारी भी जांच की जद में आ सकते हैं।
हाईकोर्ट के फैसले की भी करनी होगी समीक्षा। वर्ष 2016 में विधानसभा में हुई भर्तियों के खिलाफ हाईकोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई थी। याचिका में इन भर्तियों को नियम विरुद्ध बताया गया था। तत्कालीन चीफ जस्टिस बारिंद्र घोष की पीठ ने इस जनहित याचिका को खारिज कर दिया था। बाद में इसे सुप्रीम कोर्ट में भी चुनौती दी गई, वहां से भी याचिका खारिज हो गई। अब जांच रिपोर्ट को इस आदेश का भी अध्ययन करना होगा। आयोग का पूर्व कर्मचारी गिरफ्तार, पत्नी को भी हल करवाया था पेपर। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के भर्ती घपले में एसटीएफ ने आयोग के ही पूर्व पीआरडी कर्मचारी को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी ने पत्नी को भी लीक पेपर हल करवाकर परीक्षा में पास करवाया था। एसटीएफ एसएसपी अजय सिंह के अनुसार पूर्व पीआरडी कर्मचारी संजय राणा पुत्र हयात निवासी भीमतला चमोली की गिरफ्तारी के साथ अब तक तैंतीस आरोपी पकड़े जा चुके हैं। आरोप है कि संजय ने पूर्व पीआरडी कर्मचारी मनोज जोशी के साथ मिलकर अपने घर लखनऊ से लीक पेपर की फोटोकॉपी की। एसटीएफ के अनुसार गवाहों के बयान और तकनीकी साक्ष्य के आधार पर यह गिरफ्तारी की गई। आरोपी से फोटोस्टेट मशीन और सीपीयू भी मिला। आरोपी 2014 से अप्रैल 2022 तक चयन आयोग में कार्यरत रहा। आरोपी से लंबी पूछताछ की गई। आयोग में रहते समय वहां की गतिविधि को लेकर भी कई सवाल पूछे गए। एसटीएफ के अनुसार आयोग की ओर से कार्य कराई गई भर्तियों के पेपर आरोपी द्वारा अपने घर पर फोटोस्टेट मशीन से छापे जाने से प्रतीत होता है कि उसके साथ कई और लोग भी शामिल थे। कठोर और कड़े निर्णय लेने से पीछे नहीं हटूंगी, ये कहना है ऋतु खंडूड़ी का। विधानसभा भर्ती प्रकरण, स्पीकर बोली, युवा आश्वस्त रहे, किसी को भी निराश नहीं करूंगी। विधानसभा में राज्य गठन से लेकर अब तक हुई बैकडोर से भर्तियों की कार्रवाई को लेकर वर्तमान स्पीकर ऋतु खंडूड़ी भूषण ने मंशा साफ की है। उन्होंने कहा कि विधानसभा और सदन की गरिमा बनाए रखने के लिए कठोर और कड़े निर्णय लेने से पीछे नहीं हटूंगी। विधानसभा की गरिमा हुई आहत। खंडूड़ी ने की बैकडोर भर्तियों को लेकर विधानसभा और सदन की गरिमा आहत हुई है। मेरा प्रयास है कि सदन की गरिमा को बहाल किया जाए, इसके लिए जो भी कदम उठाने पड़े वो किया जाएगा। युवाओं से अन्याय नहीं होने देंगे सीएम। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने विधानसभा भर्ती की जांच के स्पीकर के आदेश पर कहा, अब दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। उन्होंने विधानसभा अध्यक्ष की कार्रवाई का स्वागत किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि अध्यक्ष का निर्णय स्वागत योग्य है। उन्होंने राज्य सरकार की और प्रदेश की जनता की अपेक्षाओं के अनुसार निर्णय लेकर सदन की गरिमा बढ़ाई है। हमें विश्वास है कि शीघ्र ही पूर्ण प्रकरण की विधि सम्मत समाधान निकलेगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि मैंने स्वयं भर्ती प्रकरण की निष्पक्ष जांच और अनियमितता मिलने पर भर्तियों को निरस्त करने के लिए अनुरोध किया था। हम राज्य के सभी नौजवानों और नागरिकों को आश्वस्त करते हैं कि राज्य सरकार उनकी आशाओं और अपेक्षाओं के अनुसार सभी मामलों में कड़ी कार्रवाई करेगी। भर्तियों में धांधली से छात्रों में उबाल। uksssc की भर्ती परीक्षा में हुई धांधली की सीबीआई से जांच कराने की मांग। uksssc की भर्ती परीक्षा में हुई धांधलियों के विरोध में छात्र छात्राओं ने राज्य सरकार का पुतला फूंका। उन्होंने धांधलियों की सीबीआई जांच कराने की मांग की, साथ ही पूरी नहीं होने पर मांग उग्र आंदोलन की चेतावनी दी। महाविद्यालय में शनिवार को छात्र छात्राओं ज्योति पाठक के नेतृत्व में एकत्र हुए। यहां उन्होंने uksssc की परीक्षा में हुई धांधली के खिलाफ जमकर नारे लगाए और सरकार का पुतला फूंका। लोहाघाट चंपावत भ्रष्टाचारियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग। uksssc स्नातक स्तरीय परीक्षा और विधानसभा की भर्तियों में हुए भ्रष्टाचार के मामले में अभाविप कार्यकर्ताओं ने भ्रष्टाचारियों का पुतला फूंका। उन्होंने भ्रष्टाचार के लिप्त लोगों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने का निर्णय लिया। बजरंग दल ने जताई नाराजगी। पिथौरागढ़ uksssc की भर्ती परीक्षा में हुई धांधलियों को लेकर बजरंग दल ने नाराजगी जताई। उन्होंने डीएम के माध्यम से सीएम को ज्ञापन भेजा कि सरकारी नौकरियों में भ्रष्टाचार के मामले लगातार सामने आ रहे हैं। सरकारी नौकरी पाने के लिए युवा दिन रात मेहनत करते हैं और अयोग्य युवा धन बल एवं ऊंची पहुंच के चलते चयनित होते जा रहे हैं। इस दौरान प्रांत सुरक्षा प्रमुख सोनम पांडे, जिला संयोजक बजरंग दल पवन नाथ मौजूद थे। पेपर लीक गिरोह के सरगना मूसा और राजेश समेत इक्कीस पर गैंगस्टर। सैयद मूसा और उसका साथी योगेश्वर राव फरार, हाकम सिंह पर भी शिकंजा। पेपर लीक मामले में गिरोह के सरगना Syed Sadiq Musa, RMS solution limited company के मालिक राजेश चौहान और हाकम सिंह समेत इक्कीस आरोपियों के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट में मुकदमा दर्ज करा लिया गया है। इनमें से सैयद मूसा और उनका एक साथी फरार है। इनकी तलाश में एसटीएफ लगातार दबिश दे रही है। गैंगस्टर के मुकदमे में अब तक गिरफ्तार हुए आरोपियों में से उन्नीस लोग शामिल हैं। एसटीएफ के एसएसपी अजय सिंह ने बताया कि उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की ओर से कराई गई स्नातक स्तरीय परीक्षा में पेपर लीक के संबंध में 22 जुलाई को रायपुर थाने में मुकदमा दर्ज किया गया था। तभी से गिरफ्तारियों का दौर जारी है। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने इस मामले में सख्त कार्रवाई के निर्देश दिए हैं। इस कड़ी में कुल गिरफ्तार में से उन्नीस और दो फरार आरोपियों के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई की गई।
फरार चल रहे दोनों आरोपियों पर पच्चीस-पच्चीस हजार का इनाम। पेपर लीक मामले में अब तक गिरोह का सरगना अंबेडकर नगर निवासी सैयद सादिक मूसा ने बताया जा रहा है कि उसने केवल उत्तराखंड में ही नहीं बल्कि मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और अन्य कई राज्यों में भी इस तरह की परीक्षाओं के पेपर लीक कराए हैं। उसका एक साथी योगेश्वर राव भी फरार बताया जा रहा है। पुलिस ने दोनों पर पच्चीस-पच्चीस हजार रुपये का इनाम घोषित कर दिया है। आयोग का पूर्व संविदा कर्मी गिरफ्तार। पेपर लीक मामले में एसटीएफ ने शनिवार को तैंतीसवीं गिरफ्तारी की। अध्यक्ष ऋतु खंडूरी के स्टैंड से बढ़ी प्रेमचंद की मुश्किलें, जांच से सच्चाई सामने आएगी: प्रेमचंद। वित्त मंत्री और पूर्व स्पीकर प्रेमचंद अग्रवाल ने विधानसभा में हुई भर्तियों की जांच के आदेश पर कहा कि यह स्वागत योग्य कदम है, इससे सच्चाई सामने आएगी। अग्रवाल ने कहा कि सबसे बड़ी बात यह है कि स्पीकर ने विधानसभा में हुई सभी भर्तियों की जांच का फैसला लिया है, इसके लिए उनका आभार व्यक्त करता हूं। बैकडोर से हुई भर्तियों को विधानसभा की गरिमा के प्रतिकूल ठहराते हुए अध्यक्ष ऋतु खंडूरी ने अब तक के अध्यक्षों के स्टैंड पर एक तरह का सवाल उठा दिया है। ऋतु ने साफ तौर पर विशेषाधिकार को सही फ्रेम में रखने के लिए वकालत कर वकालत कर खासकर अपने पूर्ववर्ती प्रेमचंद्र अग्रवाल और गोविंद सिंह कुंजवाल की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। इसमें भी मौजूदा सरकार में मंत्री होने के नाते प्रेमचंद सीधे खतरे की जद में हैं। प्रेस वार्ता में ऋतु खंडूरी ने साफ तौर पर कहा है कि विधानसभा अध्यक्ष के कुछ विशेषाधिकार हो सकते हैं, लेकिन विशेषाधिकार के नाम पर हर हर चीज़ को जायज़ नहीं ठहराया जा सकता। इसे सही फ्रेम में देखने की ज़रूरत है। उन्होंने सचिव मुकेश सिंघल को भी छुट्टी पर भेज दिया है। इन दोनों ही मामलों पर पूर्व अध्यक्ष और वर्तमान संसदीय कार्यकारी मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल का रुख अलग रहा है। नेताओं के नाम जोड़कर सूचियां वायरल। विधानसभा में समय-समय पर भर्ती हुए कर्मचारियों के रिश्तेदारों के नाम के साथ वायरल हो रही सूचियों ने नेताओं को संकट में डाल दिया है। इन सूचियों में कर्मचारियों के साथ उनके रिश्तेदारों के नेताओं के नाम भी प्रमुखता से लिखे हैं। हिंदुस्तान इन सूचियों की प्रामाणिकता की पुष्टि नहीं करता, लेकिन सूचियों ने नेताओं की जान संकट में डाल दी।